दोस्तों यदि आप कोई भी बैंक का करेट कार लेते हैं तो करेट कार लेने पर कार्ट का जोइनिंग फी साथी कार्ट का एनवल फी पे करना होता है लेकिन यह आप EU bank का credit card लेते हैं तो यह credit card लेने पर ना तो कोई आपको joining फी लगता है और ना ही कोई आपको annual फी पे करनी की जोरब परती है यानि कि यह एक lifetime free credit card है इसके लावा EU bank का credit card लेने पर काफी सारे benefit है आप इस card के माध्यम से online transaction करते हैं तो उसपर आपको छूट दिया जता है इसके अलावा आप इस card के माध्यम से कोई भी खर्च करते हैं तो आपको उसपर reward point मिलता है साथी आप इस card के माध्यम से Amazon, Flipcard से कोई भी सामान खड़िते हैं तो वहाँ पर भी आपको छूट दिया जता है तो आप लोग किस तरह से EU bank credit card के लिए online apply करेंगे आज किस वीडियो में आपको हम complete detail में बताने वाले हैं चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले इस card के benefit के बारे हम जान लेते हैं इसके बाद हम इस card का apply करने के लिए detail में बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यह EU small finance bank का lead credit card है आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इस card का feature और benefit के बारे में दिया हुआ है जैसे कि आप इस card के माध्यम से retail spend करते हैं तो आपको यहाँ पर 5% या फिर 2% का cash back दिया जागा इसके लावा आप इस card के माध्यम से 400 रुपे से लेकर के 5 रुपे तक fuel भराते हैं तो आपको यहाँ पर 1% का fuel surcharge wave किया जागा इसके लावा आप इस card के माध्यम से travel, dining, grocery या फिर electronics आइटम खड़िते हैं तो आपको यहाँ पर 5% का cash back मिलेगा इसके बाद आप नीचे scroll करेंगे तो यहाँ पर देखी इस card के बारे में और भी benefit दिया गया है इसके लावा यहाँ पर देखी यह card का सबसे बड़ी बात है यहाँ पर annual, oblig, renewal भी तो यहाँ पर देख सकते हैं lifetime free लिखा है यानि कि यह credit card lifetime free credit card है और यहाँ पर भी देख सकते हैं लिखा है EU lead credit card is lifetime free credit card तो इस credit card के लिए आपको ना तो कोई joining फिलाएगा और ना ही कोई आपको annual फिलाएगा चलिए अब आप इस start को किस तरिका से apply करेंगे आपको हम life proof के साथ दिखाते हैं दोस्तों मैंने वीडियो के description में link दिया है आप लोग किलिक करेंगे तो इस page पर आ जाएगे अब यहाँ पर देखे EU bank का credit card apply करने के लिए आ गया है सबसे पहला यहाँ पर है mobile number तो आप यहाँ पर अपना mobile number fill up करेंगे चलिए हम यहाँ पर mobile number fill up कर लेते हैं यहाँ पर mobile number fill up करने के बाद आप इस box में tick कर लेंगे इसके बाद gate OTP पर किलिक करेंगे अब आपके mobile number पर OTP आएगा आप इस box में OTP को fill up करेंगे चलिए OTP fill up कर लेते हैं यहाँ पर OTP fill up करने के बाद आगे का process होगा अब यहाँ पर देखे pen number fill up करने के लिए गया है तो आप यहाँ पर अपना pen card number fill up करेंगे चले fill up कर लेते हैं यहाँ पर pen number fill up करने के बाद proceed पर किलिक करेंगे अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा wait करना है अब यहाँ पर देखे आधार number fill up करने के लिए गया है अब आपके आधार कार्ड के साथ जो mobile number link है उस पर OTP आया होगा तो आप इस box में OTP को fill up करेंगे चलिए OTP fill up कर लेते हैं यहाँ पर OTP fill up करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा wait करना है अब जो भी आपके आधार कार्ड में detail दिया गिया है यहाँ पर वह details हो करता है ज यहाँ पर है Saladid, Self-Employed, Self-Employed Professional, Student or Retire तो आप यहाँ पर अपने मर्जी से select कर लेंगे इसके बाद Proceed पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखे credit card delivery address select करने के लिए गिया है तो जो भी आपके आधार कार्ड में address दिया गिया है यहाँ पर वह address हो करता है यदि आप दूसरा किसी address पर credit card लेना चाहते है तो नीचे में देखे लिखा add another address आप इसको select कर लेंगे इसके बाद next पर क्लिक करेंगे चलिए हमारे आधार कार्ड में जो भी address दिया गिया है हम इसी address पर credit card लेना चाहते है तो हम यहाँ पर इसको select कर लेते आधार address को इसके बाद next पर क्लिक क और जो भी आप credit card पर नाम print किया हुआ चाहते हैं आप यहां से वह नाम select कर लेंगे इसके बाद यहां पर है mother's maiden name तो जो भी आपके मा का नाम है आप यहां पर fill up कर लेंगे इसके बाद यहां पर educational qualification तो आप यहां पर click करेंगे और आप यहां से select कर लेंगे आपने कितनी तक तो जो भी आपका email ID है आप यहां पर fill up करेंगे इसके बाद यहां पर current residence type तो आप यहां पर click करेंगे और आप यहां से select कर लेंगे यदि आपका अपना मकान है तो आप यहां पर on select करेंगे लेकिन यदि आप rent पर रहते हैं तो आप यहां पर rented select करेंगे या फिर company ने आप कितने दिनों से रहते हैं आप यहाँ पर fill up कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर है nationality तो आप यहाँ पर Indian select कर लेंगे इसके बाद आप next पर click करेंगे अब यहाँ पर देखे employment type select करने के लिए गया है तो इसके बाद यहाँ पर employer name तो जो भी आपका नाम है आप यहाँ पर अपना नाम fill up कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर type of industry तो आप यहाँ पर click कर लेंगे और जो भी company में आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह company का नाम fill up कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर number of years in service तो आप कितने द यहां पर है office address detail तो जो भी office में आप काम करते हैं या फिर जहां भी आप काम करते हैं उसका address यहां पर fill up कर लेंगे इसके बाद यहां पर देखे no select किया हुआ है यहां पर भी no select किया हुआ है तो आपको यहां पर no select रहने देना है इसके बाद आप इस box में टिक कर लेंगे और next पर click करेंगे जैसे ही आप next पर click करेंगे आप यहाँ पर देखिए आपको credit card लिए eligible होंगे यहाँ पर देखिए हमें 75,000 रुपे का limit दिया रहा है और जो भी हम credit card के लिए eligible हैं यहाँ पर so किया रहा है तो जो भी आप credit card लेना की ज़र्वत परती है यानि की AU bank का lead credit card lifetime free credit card है तो हमने यहाँ पर lead credit card select कर लिया है आप यहाँ पर card fee and benefit पर click करके card के बारे में और detail में जानकारी ले सकते हैं इसके बाद आप next पर click करेंगे अब यहाँ पर देख सकते हैं बताया जा रहा है कि यह card lifetime free credit card है यानि की या credit card लेने पर कोई भी आपको charge नहीं लगेगा इसके अलावा यहाँ पर और भी benefit के बारे में दिया हुआ है तो आप यहाँ से benefit देख सकते हैं इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और proceed to video के वाइसी पर click करेंगे आप यहाँ पर देखिए video के वाइसी के मा पास रखेंगे क्योंकि video के वाइसी के दरण आपको signature करके दिखाना रखता है अब यहाँ पर यदि अभी आप video के वाइसी के माद्यम से के वाइसी complete करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर click here to complete your के वाइसी नौपर क्लिक करेंगे लेकिन यदि आप बाद में video के वाइसी के मा agent है आपको video call के माद्यम से के वाइसी complete करेंगे video के वाइसी के दरण जो भी bank के करम चाड़ी है आप से जो भी सवाल करेंगे आप उसका answer देंगे और आपका यहाँ पर video के वाइसी complete हो जागा जैसे ही आपका video के वाइसी के माद्यम से के वाइसी complete हो जागा उसके बाद अध्यम से KYC कम्प्लीट कर लेंगे उसके बाद आपके घर के पते पर EU बैंक के तरब से करेट कर सेंड कर दियाता है उमीद है कि मैंने आपको रीटेल में बता दिया है आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको यहाँ पर कितना लिमिट दिया गया है इसके लाव आपको कोई भी error सो करता है तो कॉमेंट करना मत वरिये फिर में अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत क्या लखिएगा बाई टेक केर